परिचय माधुरी, इस चित्र को देखो. हाँ, यह राफैल का बनाया चित्र है जिसमें ग्रीक गणितग्य प्रकार की सहायता से एक जामिती आकृती का निर्मान कर रहा है. क्या तुम जानती हो कि जामिती की शुरुवात कैसे हुई? नहीं, किन्तु ऐसा प्रतीत होता है कि इसका उद्गम भूमी मापने की आवशक्ता के कारण हुआ. तुम्हें पता है, आज हमारे अध्यापक हमें जामिती के भिन रूप के बारे में पढ़ाने जा रहे हैं. कौन सा रूप? यूक्लिट की जामिती. यह एक गणिती ये पद्धती है जिसके निर्मान का श्रेव अलेक्जान्डिया के ग्रीक गणितग्य यूक्लिट को जाता है, जिसका वर्णन उन्होंने अपनी पुस्तक में किया था. आओ, कक्षा में चलें और सीखें. उद्देश इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे. यूक्लिट की परिभाशा को समझना, विभिन अभिग्रहितों और अवधारनाओं को पहचानना, यूक्लिट की पाचवी अभिधारना के सम्तुल्य रूपांतरन को समझना, और यूक्लिट के अभिग्रहितों और अभिधारनाओं से सम्बंधित उदाहरनों को हल करना. यूक्लिट का परिचय यूक्लिट को जामिती का जनक कहा जाता है. इसलिए नहीं कि उन्होंने जामिती का अविश्कार किया था, बलकि इसलिए कि उनकी पुस्तक, elements, आधुनिक पश्चमी समाज में प्राप्य जामिती की सबसे पुरानी पुस्तक है. यूक्लिट की मान्यता थी कि जामिती का प्रत्येक भाग पहले से प्रमानित भागों पर आधारित होना चाहिए. हाला कि कोई आरंभिक बिंदू अवश्य होना था, इसलिए उन्होंने चार अपरिभाशित पद और पाँच आधार भूत अभिग्रहित प्रस्तावित किये. यूक्लिट की जामिती का शेश भाग इनही आधारों पर निर्मित है. यूक्लिट की परिभाशा यूक्लिट ने एलिमेंट्स को तेरह अध्यायों में विभाजित किया था. प्रत्येक अध्याय को पुस्तिका कहा जाता है. इन पुस्तिकाओं ने समस्त विश्व की जामिती संबंधी समझ को आने वाली पीढियों तक प्रभावित किया. वह अपनी टीका का प्रारंब एलिमेंट्स की पहली पुस्तिका में तेईस परिभाशाओं को सूच बद्ध करने के साथ करते हैं. उनमें से कुछ निम्न प्रकार हैं. एक बिंदु वो है जिसका कोई भाग नहीं होता. एक रेखा चोड़ाई रहित लंबाई होती है. एक रेखा के सिरे बिंदु होते हैं. एक सीधी रेखा ऐसी रेखा है जो स्वयम पर बिंदुओं के साथ सपाट रूप से स्थित होती है. एक प्रिष्ठ वो है जिसकी लंबाई और चोड़ाई होती है. प्रिष्ठ के किनारे रेखाई होती है. एक समतल प्रिष्ठ ऐसा प एक बिन्दू, एक रेखा और एक सम्तल सिर्फ अवधारनाएं हैं और इन पदों को अपरिभाशित माना जाता है। यूकलिड की अभिग्रहिताएं यूकलिड ने अभिग्रहिताओं और अभिधारनाओं का वर्णन किया है जिनकी हम यहां चर्चा करेंगे। अभिग्रहित या सामान्य अवधारना संबंधों के बारे में होते हैं जैसे की बराबर होने का क्या आर्थ होता है। आप चीजों का योग या व्यवकलन कैसे करते हैं आदी-आदी। ये वो अनुमान हैं जो स्वयम, सिद्ध, सत्य हैं। युकलिट के कुछ अभिग्रहित या सामान्य अवधारनाएं हैं वे वस्तुएं जो एक ही वस्तु के बराबर हों, एक दूसरे के बराबर होती हैं। यदि बराबरों को बराबरों में जोड़ा जाए, तो पून भी बराबर होता है। यदि बराबरों को बराबरों में से घटाया जाए, तो शेश फल भी बराबर होते हैं। वे वस्तुएं जो परस पर समपाती हों, एक दूसरे के बराबर होती हैं। पून अपने भाग से बड़ा होता है। एक ही वस्तुके दुगने परस पर बराबर होते हैं। अभिधारनाएं सीधी रेखा, वृत, समकोन और समानतर रेखाओं के बारे में बताती हैं। ये पहले से ही परिभाशित हैं। यूकलिट की अभिधारनाओं की संख्या पांच है। पहली अभिधारना, एक बिंदु से एक अन्य बिंदु तक एक सीधी रेखा खीची जा सकती है। दूसरी अभिधारना, एक सांत रेखा को अनिश्चत रूप से बढ़ाया जा सकता है. अन्य अभिधारनाई अन्य अभिधारनाई हैं, तीसरी अभिधारना, किसी को केंद्र मान कर और किसी त्रिज्या से एक वृत्त खींचा जा सकता है. चोथी अभिधारना सभी समकोण एक दूसरे के बराबर होते हैं और पांच भी अभिधारना है यदि एक सीधी रेखा दो सीधी रेखाओं पर गिर कर अपने एक ही ओर दो अंतह कोण इस प्रकार बनाए कि इन दोनों कोणों का योग मिलकर दो समकोणों से कम हो तो वे दोनों सीधी रेखाओं अनिश्चित रूप से बढ़ाए जाने पर उसी ओर मिलती हैं जिसकी ओर यह योग दो समकोणों से कम होता है अन्य प्रमेय और साध्य प्रमेय वह कथन होते हैं जो अभिगरहितों पूर्व प्रमानित कथनों और निगमनिक तरकन द्वारा प्रमानित होते हैं परिभाशाओं अभिगरहितों और सामान्य अवधारनाओं की अनुसार कुल अड़तालिस साध्य हैं प्रत्येक साध्य में एक कथन और उस कथन की सिध्धी होती है। प्रत्येक सिध्धी का कथन परिभाष, अभिधारणा, सामान्य अभिधारणा या पूर्व प्रमानित किसी साध्य द्वारा तारकिक रूप से सत्य प्रमानित होता है। कुछ साध्य निर्मितियां होते प्रमेय, दो भिन रेखाओं में से एक से अधिक बिंदू उभय निष्ठ नहीं हो सकता। दिया गया है दो भिन रेखाओं L और M हैं। हमें सिद्ध करना है कि रेखाओं L और M में केवल एक बिंदू P उभय निष्ठ है। हम इसे अंतर विरोध द्वारा सिध्ध कर सकते हैं। मान लीजिए कि दोनों रेखाएं दो बिंदूओं P और Q पर प्रतिछेद करती हैं। आता हम देखते हैं कि दो भिन रेखाएं दो भिन बिंदूओं P और Q से होकर जाती हैं। लेकिन ये कल्पना उसी अभिग्रहित के व कि दो रेखाएं दो भिन बिंदूओं से होकर जा सकती हैं। आता हम दो भिन रेखाओं में एक से अधिक बिंदू उभय निष्ट नहीं हो सकता। किसी दिये गए बिंदू जो रेखा पर न हो से होकर जाने वाली किसी दी गई रेखा के समानतर एक अध्वित्तिय रेखा खीची जा सकती है। और दूसरा अभिग्रहित हैं दो भिन प्रतिछेदी रेखाएं एक ही रेखा के समानतर नहीं हो सकती। यूकलिट के प्रथम चार अभिधारनाओं की सहायता से यूकलिट की पांचवी अभिधारना को सिद्ध करने के सभी प्रयास असफल रहे। लेकिन इन प्रयासों से अन्य कई जामितियों की खोज हुई जिन्हें अ-यूकलिटिय जामितियां कहा जाता है। उदाहरन आए अब एक उदाहरन हल करें। सिद्ध कीजिए कि किसी दिये गए रेखा खंड पर एक सम बाहू त्रिभुज का निर्मान किया जा सकता है। एक रेखा खंड पी क्यू खीचिए। यूकलिट की अबिधारना 3 जिसकी अनुसार किसी को केंद्र मान कर और किसी त्रिज्जा से एक व्रित खीचा जा सकता है, के प्रयोक से हम एक व्रित खीचेंगे जिसका केंद्र पी और त्रिज्जा पी क्यू हो। उनह, हम एक वृत्त खीचेंगे जिसका केंद्र Q और त्रिज्या QP हो. मान लीजिए कि ये दोनों वृत्त बिंदू R पर मिलते हैं. P और Q को R से मिला दीजिए. अब त्रिभुज PQR में PQ बराबर PR और PQ बराबर QR है. अतह, अभिग्रहित चार के अनुसार, जिसमें एक ही वस्तु के दुगुने परस पर बराबर होते हैं, हमें PQ बराबर QR बराबर PR प्राप्त होता है. इस प्रकार त्रिभुज PQR एक संबाहु त्रिभुज है. क्या आप जानते हैं? एलिमेंट्स के लेखक यूकलिड 300 इसा पूर्व के बारे में बहुत कम जानकारी है. वह अलेक्जान्डिया के संग्रालयों और पुस्तकालयों में पढ़ाते थे, जिनकी स्थापना टॉल्मी प्रथम ने की थी. कहा जाता है कि टॉल्मी प्रथम ने यूकलिड से पूछा था कि क्या जामिती सीखने का एलिमेंट्स से भी कुछ छोटा तरीका उपलब्ध है? एलिमेंट्स के मुख्य तत्य इस प्रकार हैं. यह तेईस सौ साल पहले लिखा गया था. उसकी कोई भी प्रतियां वर्तमान में उपलब्ध नहीं है. इसके बहुत से नए संसकरण जारी किये गए. सबसे पुरानी प्रति जोकी आठ हजार अठासी इस्वी की है, वो ऑक्स पोर्ड में है. शेली, कोई उदाहरन नहीं, कोई प्रोचसाहन नहीं, कोई गणना नहीं, कोई चुटीली टिपणी नहीं, कोई परिचय नहीं, कोई प्रस्तावना नहीं, कुछ नहीं, सिर्फ प्रमेय और उनकी सिध्धियां है. सारांज आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संग्षेप में दोहराएं बिंदु एक रेखा और एक सम्तल जैसे पद अब अपरिभाशित माने जाते हैं अभिग्रहितियां या अभिधारनाई वो मान्यताई हैं जो सर्वग्यात सार्वभौमिक सत्य हैं वे सिध्ध नहीं होती हैं प्रमे वो कथन है जो परिभाशाओं, अभिग्रहितों, पूर्व प्रमानित कथनों और निगमनिक तरकन द्वारा प्रमानित हैं यूकलिड की पांचवी अभिधारना के समतुल्य दो रूपांतरण हैं यूकलिड के प्रथम चार अभिधारनाओं की सहायता से यूकलिड की पांचवी अभिधारना को सिध्ध करने के सभी प्रयास असफल रहे लेकिन इन प्रयासों से अन्य कई जामितियों की खोज हुई जिन्हें अयुकलिडिय जामितियां कहा जाता है